वेलकम तो मैं चैनल फ्रेंड्स आज की इस ट्रील में मैं बताने वाला हूं के कैसे आप अपने लाप्टोप और पीची के ड्राइवर को इसली अप्रेट कर सकते हैं बहुत पर ऐसा होता है कि ड्राइवर अप्रेट ना होने के वजह से बहुत सी प्रॉब्लम आती है जैसे कि वाइपए का काम ना करना ब्लूथ का काम ना करना और भी बहुत सारी प्रॉब्लम तब हम लोग अपने लाप्टोप के मॉडल नंबर के यह होता कैसे है, सबसे पहले यह साइट ओपिन करें, इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इस लिंक को ओपिन करने के बाद यहां पे आप देजिएगे दो ओप्शिन है, इंस्टॉल और निचे में है ऑफलाइन वर्जिन और विडियो ड्राइवर, उपर इसे अगर आप डाउलोड करते हैं तो रन करें तो आप पीसी चलाप्ट रोप उसके पर लिए ओनलाइन स्कान करें है, आपको कौन को से ड्राइवर आउटएटेट है, फिर ओनलाइन सारी ड्राइवर को अटमेटिकल यह इंस्टॉल कर देगा, दुछरा ओप्शन है यहा यह ज्यादा है फ्रेंट्स, 314 MB की यह फाइल है, यह जिए फाइल है, इसे आप एक्स्ट्रेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको सेट अप मिलेगा, उसके आप रन करकर आप सारी ड्राइवर को अफ्टाइवर इंस्टॉल कर सकते हैं, खिलाल मैं इसे प्रेंस कर देता मेरे पास अल्रेडी डाउनलोड है, वह मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ यहाँ यह मैंने डाउनलोड कर रखा है, इसके पहले साइज में आपको दिखा देता हूँ यह ब्लॉक्स 10GB की है, तो इस setup फाइल को रन करने के लिए बिल्कुल भी मेर की जुदत नहीं है, यह बिल्कुल offline गाम करता है, किसी भी laptop में, सारी आउट डिटाइवर को इंस्टॉल कर देगा, जैसे कि आप देख लिए मेरे बस यह आउट डेटेल्ट वर्जन 15.8 है, जो मैं इसे आपको रण करकर दीखाता हूँ, ओपन करने के बाद जी कुछ, इसका इंटरफिस कुछ इस तरीके से दीखेगा, कि अभी system को scan कर रहा है, कौन से driver outdated है, कौन से नहीं है, हो सकता है, थोड़ा वक्त लगे scan होने में, और यह हो गया, बिल्कुल, जैसे कि आप लोग detect होगा, तो यहां पर बिल्कुल सो करेगा, और आपको option मिली रहा है, यहां पर install and update कर जैसा कि आप दीख लें, यहां पर program, इतनी सारे programs हैं, जिसको कि मैं update कर सकता हूँ, और बिल्कुल यहां पर install, और यह backup option है, यहां पर दो option है, आप या तो backup बना सकते हैं, जो भी इसके plan update पर click कर रहे हैं, उसके बाद आप देख रहा हूँ कि आप बहुत सारे software के option आ रहे हैं, सभी तरह के, जो चाहें आप वो select करके download कर सकते हैं, और यहां पर create a restore point एक option है, I suggest कि आप यह Tigma कर ले, क्योंकि यह क्या करेगा, जब भी आप start installation पर click किजीगा, तो यह एक restore point भी ब इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, thank you for watching, अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए, तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब चरूब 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 चरूब